साई राम बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सबका स्वागत है। देखो बच्चों, हम क्या पढ़ रहे थे पिछले लेसन में? हमने राख की रस्सी और फिर क्या पढ़ा? फसलों का त्यौहार। तो फसलों के त्यौहार के बारे में आशा करती हूँ आपने अच्छे से रीडिंग की होगी। और मैंने आपको कहा था इस लेसन की रीडिंग करोगे तो उसके बाद मैं आपको आपकी अभ्यास कार्य इत्यादि कराऊँगी। तो आज हम इसी चैप्टर के अभ्यास कार्य के साथ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो आपने पढ़ा होगा कि अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग प्रकार से यह त्यौहार मनाया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि फसलों का त्यौहार विशेष रूप से जनवरी माह में आता है। तमिलनाडु में से मकर संक्रांति या फसलों से जुड़ा त्यौहार पोंगल के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, तमिलनाडु में पोंगल के रूप में मनाया जाता है। इस दिन खरीफ की फसल चावल, अरहर, मसूर आदि काटकर घरों में पहुंचाते हैं। लोग नई धान कूटकर चावल निकालते हैं। हर घर में मिट्टी का नया मटका लाया जाता है। ये सब तमिलनाडु में होते हैं। ये हर राज्य में अलग-अलग तरीके से इसको मनाया जाता है। गुजरात में इसे पतंगों के रूप में मनाया जाता है। मकर संक्रांति के दिन यहाँ पतंगों का जश्न होता है। और आपने देखा होगा मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांति, असम में बिहू, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व। इस तरह से ये खेतों से या फसलों से जुड़े हुए त्यौहार हैं। इस तरह से विभिन्न राज्यों में विभिन्न प्रकार से ये त्यौहार मनाए जाते हैं। तो अब मैं आपको इसके आगे देखो बच्चों, इस बुक की एक्सरसाइज में ऐसा कुछ खास नहीं है, इसलिए मैं आपको इसके दूसरी तरीके से एक्सरसाइज कराऊंगी। मौसम का अंदाज, खिचड़ी में आयसन जाड़ा हम पहले कबो न देखनी। यहाँ तुम खिचड़ी से क्या मतलब निकाल रहे हो? खिचड़ी यानी मकर संक्रांति। मकर संक्रांति को खिचड़ी के रूप में भी मनाया जाता है। तो यहाँ क्या मकर संक्रांति में ऐसा कभी पहले जाड़ा नहीं हुआ। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सूरज बिल्कुल ही ना निकले? अगर ऐसा हो तो देखो, अगर सूरज ना निकले तो धरती पर क्या है, अंधेरा ही अंधेरा हो जाएगा। तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि सूरज ना निकले। हाँ, बादलों में वो छिप जरूर जाता है, जिससे क्या हम तक उसकी रोशनी पूरी तरह नहीं पहुँच पाती, फिर भी सूरज अवश्य निकलता है। ऐसा कभी नहीं होता है कि सूरज ना निकले। फिर है दूसरा तुम्हारी जो, आज आई लोग के उठे के न, नहीं नहीं खे का? तो तुम्हारी इसको और दूसरा है जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल की ना। इन वाक्यों को अपनी भाषा में लिखो। तो कैसे बोलोगे? का वाला आज ई लोग उठे के नहीं नहीं खे का, यानी आज ये लोग उठेंगे या नहीं। जा भाग के, के देख केरा का पत्ता आयला कि ना, जाओ दौड़कर देखो केले के पत्ते आए हैं या ना नहीं। तो इस तरह से आपको पहले मैं भारत तेरे रंग अनेक, विविधता हमारे देश की पहचान है, फसलों का त्योहार हमारे देश के विविध रंग रूपों का एक उदाहरण है। नीचे विविधता के कुछ और उदाहरण दिए गए हैं। उदाहरण दिए गए हैं। पांच पांच बच्चों का समूह एक एक उदाहरण ले और उस जान उस पर जानकारी इकट्ठी करें। जानकारी चित्र, फोटोग्राफ, कहानी, कविता, सुपर सूचना परक सामग्री के रूप में हो सकती है। हर समूह में इस जानकारी को कक्षा में प्रस्तुत प्रस्तुत करो। भाषा, भोजन, जैसे विभिन्न राज्यों की, कोई बच्चा हर राज्य की भाषा के बारे में जानकारी इकट्ठा करो कि किस राज्य में कौन सी भाषा बोली जाती है। तो कुछ कोई लड़ बच्चा कपड़े की किस राज्य में किस तरह की पोशाकें, किस तरह के कपड़े पहने जाते हैं, फिर नया वर्ष किस तरह से मनाया जाता है, राज विभिन्न राज्यों के भोजन क्या है, लोक कला क्या है, लोक संगीत क्या है। इस तरह से आप अपने अपना एक खेल खेल सकते हो। फिर देखो, तुम्हें कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है और क्यों, इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या रहती है। तो ये आपको खुद से लिखना होगा कि तुम्हें कौन सा त्यौहार अच्छा लगता है और इस दिन आप क्या क्या एक्टिविटी करते हो, सुबह से आप क्या क्या कार्य करते हो, किस तरह से त्यौहार को मनाते हो। फसल के त्यौहार पर तिल का बहुत महत्व होता है। तिल किन किन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है पता करो। फसल के त्यौहार में तिल का हम क्या क्या करते हैं? तिल से लड्डू बनाए जाते हैं, तिल की मिठाई बनाई जाती है, तिल हवन के काम में भी आता है, इत्यादि प्रकार से तिल हमारे बहुत सी चीज़ों में इस्तेमाल होता है। तिल की खिचड़ी भी बनाई जाती है। इस तरह से हम तिल को बहुत चीज़ों में प्रयोग करते हैं। तुम जानती हो कि तिल से तेल बनता है, तिल से तेल भी बनता है और किन किन चीज़ों से तेल बनता है और कैसे हो सके तो तेल की दुकान में जाकर पूछो, तिल से क्या है, तेल बनता है और किन किन चीज़ से, सरसों से तेल बनता है, आ, आंवले का तेल बनता है, बादाम का तेल बनता है, नारियल का तेल बनता है। इस तरह से कई चीज़ें हैं जिनका तेल बनता है। तो देखिए बच्चों, ये थी आपकी बुक से संबंधित अभ्यास कार्य। तो पहले आप क्या करोगे, अपनी नोटबुक में जो काम मैं यहाँ पर करवा रही हूँ अपनी नोटबुक में वो काम करोगे। सबसे पहले लेसन का नाम डालोगे और लेसन डेट डालोगे। लेसन है आपका फसलों का त्यौहार, तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट का नाम लिखोगे, डेट डालोगे और पार्ट का नाम लिखोगे। फिर स्टार्ट करोगे कठिन शब्द, जो यहाँ पे मैंने कठिन शब्द लिखे हैं उनको आप अपनी नोटबुक में नोट करोगे। चांपा कल, इकट्ठा, सुस्थाने, हिम्मत, मिठा, मकर संक्रांति, इंतजार, फरमाइशी, त्योहार, आशीर्वादी, ओराव, उम्मीद, मिश्री, नृत्य, उत्साह, ये सब आप अपनी नोटबुक में करोगे। फिर है शब्दार्थ। शब्दार्थ में आपका दूसरा आप लिखोगे कुछ लाइनें छोड़ के या नेक्स्ट पेज से शब्दार्थ करोगे। शुरुआत, शुरुआत मतलब प्रारंभ, किसी भी चीज़ को आरंभ करना, प्रारंभ। हिम्मत, ताकत, हौसला, ताकत या हौसला। चांपाकल, चांपाकल का मतलब होता है हैंड पंप। चांपाकल हैंड पंप, सबके घरों में हैंड पंप लगे हैं, लगे होते हैं। अगर किसी के घर में नहीं होंगे तो वो अपने दोस्त या किसी के घर जाकर देख सकते हैं कि हैंड पंप कैसा होता है। वैसे मेरे हिसाब से सभी जानते होंगे हैंड पंप क्या है। स्वर, आवाज़, रुचि, इच्छा, केरा, केला, ठिठुरते, कांपते, बोरसी, अंगीठी। बोरसी का मतलब है अंगीठी, ठिठुरते यानी कांपते, केरा, केला। केरा किसको बोला गया है? केला को। फिर है आपका वाक्य प्रयोग। वाक्य में प्रयोग, निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करो। कुछ शब्द दिए हैं जिनके वाक्य प्रयोग मैंने लिखे हैं, लेकिन आप अपनी तरफ से भी वाक्य बना सकते हो। बोरसी, दादी ने बोरसी में आग जलाई। चंपाकल, मेरे घर में भी चंपाकल, चांपाकल है। त्योहार, खिचड़ी का त्योहार जनवरी माह में आता है। स्वर, कोयल मीठी स्वर में गाना गा रही है। सॉरी, यहाँ पर कोयल मीठे स्वर में गाना, मीठी की जगह आप मीठा कर सकते हो। इसको आप मीठे, मीठी को आप मीठा, मीठे स्वर में गाना गा रही, इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, फिर है आपका, देखो अभी आपने कठिन शब्द और शब्दार्थ लिखे हैं, उसके बाद आप करोगे इस लेसन के एमसीक्यू। निम्न प्रश्नों के सही उत्तर छांटकर लिखो। सूरज कितने दिन तक नहीं निकला? आपने लेसन पढ़ा होगा, मैंने लेसन पढ़ने के लिए कहा था आपको। तो देखो, सूरज कितने दिन तक नहीं निकला? दस दिन तक। कितने दिन तक? दस। दादा और चाचा ने क्या पहना है? क्या पहना था? धोती, कुर्ता, पैंट शर्ट या कुर्ता पजामा? क्या पहना था? धोती, कुर्ता। दादी ने क्या पहना था? कुर्ता पजामा, धो, सफ़ेद धोती या लहंगा? क्या पहना था? सफ़ेद धोती। खिचड़ी का त्योहार किस माह आता है? फरवरी, अप्रैल, जनवरी। किसमें आता है? जनवरी। सरहुल किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड, केरल, उत्तर प्रदेश। कहाँ मनाया जाता है? झारखंड में। सरहुल में किस पेड़ की पूजा की जाती है? केले के, साल के या आम के? किस पेड़ की पूजा की जाती है? साल के। फिर है आपका पोंगल कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु या गोवा? मकर संक्रांति के दिन, खिचड़ी के त्योहार के दिन तमिलनाडु में मकर संक्रांति को क्या कहते हैं? पोंगल। क्या कहते हैं? पोंगल। तो पोंगल कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु। मटके के मुंह पर क्या बांधा जाता है? क्या बांधा जाता है? साबुत हल्दी, गुड़, चावल। क्या बांधा जाता है? साबुत हल्दी। फिर है गुजरात में मकर संक्रांति गुजरात में मकर संक्रांति के दिन क्या उड़ाया जाता है? कबूतर, पतंग या कपड़े? गुजरात में मकर संक्रांति को पतंग के रूप में, यानी पतंग उड़ाते हैं उस दिन। उनका त्यौहार क्या होता है? पतंगों को उड़ाने का त्यौहार होता है। तो गुजरात में मकर संक्रांति के दिन क्या उड़ाया जाता है? पतंग। कुमाऊं में मकर संक्रांति को क्या कहा जाता है? कुमाऊं में, क्योंकि मैंने पिछले लेसन में आपको बताया था, हर एक प्रत्येक राज्य को, प्रत्येक राज्य का अपना अपना त्यौहार होता है, यानी एक ही त्यौहार को अलग अलग राज्य में अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो कुमाऊं में मकर संक्रांति को क्या कहते हैं? घुघुतिया। क्या कहते हैं? घुघुतिया। लोहड़ी किस राज्य में मनाई जाती है? पंजाब। ओणम कहाँ का त्यौहार है? केरल। बिहू का त्यौहार कौन से राज्य में मनाया जाता है? असम। किसके पत्ते पर तिल, गुड़ और चावल के ढेर पड़े थे? किसके पत्ते पर? केले के। किसके पत्ते पर? केले के। तो बच्चों, ये थी आपकी इस लेसन की एक्सरसाइज। तो आपको अपनी नोटबुक में ये सब नोट करना है। कठिन शब्द, शब्दार्थ, वाक्य प्रयोग और एमसीक्यू, ये आप अपनी नोटबुक में नोट करोगे। तो ये आपका लेसन समाप्त होता है। फिर हम मिलेंगे अगले लेसन के साथ। धन्यवाद।